Hello friends, welcome to my channel. आज मैं अपने सिंपल ब्लाउज़ को प्रिंसेस कट पेप्लम ब्लाउज़ में कन्वर्ट करना बताऊंगी। इसकी साइड स्टिच खोल के स्लीव्स अलग कर लेंगे और एक न्यूज़पेपर में सिर्फ फ्रंट पोर्शन को ही हम मार्क करेंगे। उसके लिए लेंथ लिया है फोर्टीन इंच और शोल्डर के लिए साढ़े पाँच इंच लेंगे और फ्रंट नेक के लिए थ्री इंच में मार्क करेंगे और डीप में हम एट इंच में मार्क करेंगे। अब उसको सिंपल राउंड शेप दे देंगे। ब्लाउज़ का फ्रंट नेक मेरा ठीक है, बटन पट्टी भी ठीक है, तो उसको मैं चेंज नहीं करूँगी। अब शोल्डर से आर्म होल के लिए सिक्स इंच पे मार्क करेंगे और चेस्ट के लिए हम अपने चेस्ट का वन फोर्थ पोर्शन, जैसे मेरा साढ़े नौ इंच ले रही हूँ, प्लस टू इंच मार्जिन के लिए, प्लस वन इंच एक्स्ट्रा और, क्योंकि प्रिंसेस कट है उसमें स्टिचिंग के लिए लगेगा, तो टोटल मिला के साढ़े बारह इंच हम लोग मार्क करेंगे। और जितना चेस्ट है उतना ही हम वेस्ट लेंगे। आर्म होल के लिए भी राउंड शेप दे देंगे। वेस्ट में भी हम स्ट्रेट लाइन खींच के उतना ही लेंगे। अब शोल्डर से एक साढ़े दस इंच पे एक मार्क करेंगे और बटन पट्टी के साइड से उसी मार्क के आसपास में साढ़े चार इंच पे मार्क करेंगे। आर्म होल में हम दो पॉइंट मार्क करेंगे, एक साढ़े पाँच में, एक छः इंच में, जो नीचे बस्ट पॉइंट से जाके दोनों लाइन अटैच होगी। सिंपल ब्लाउज़ में इसी पोर्शन में पहले प्लेट्स डलता था, अब प्रिंसेस कट में ये पोर्शन कट कर देते हैं। बस्ट पॉइंट से स्ट्रेट एक लाइन नीचे करके ज्वाइन कर देंगे। उसके बाद में हम टू इंच पे मार्क करेंगे और वर्टिकली हम फिर डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे और बस्ट पॉइंट से थोड़ा राउंड शेप देते हुए उसको मिक्स कर देंगे। ये दो पोर्शन कट के अलग हो जाएंगे। अब फ्रंट पोर्शन हो गया मार्किंग पूरा, अब इसको कट कर देंगे। ये दोनों पोर्शन वेस्ट है, इसको ज्वाइन नहीं करेंगे। ये बस्ट पॉइंट को मार्क करके रखना है, ये सेंटर पॉइंट रहेगा। अब ये दो पीस हमारे फ्रंट के लिए यूज़फुल हैं। इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए, स्टिचिंग के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा करते हुए मैं मार्क कर ले रही हूँ सिर्फ वन साइड में। अब पीछे का सेकंड पीस के लिए इसकी चौड़ाई थोड़ी कम है, इसीलिए मैं स्लीव्स को यूज़ करूँगी। स्लीव्स के नीचे में ये कपड़ा अटैच करके सेकंड पीस निकाल लेंगे। ये ब्लाउज़ वैसे भी स्लीवलेस बन रहा है।
इसमें भी फ्रंट साइड में हाफ इंच मार्जिन सिलाई के लिए रखेंगे। बस एक ही साइड में हमको हाफ इंच मार्जिन रखना है, जो दोनों हम ज्वाइन करेंगे इसीलिए। बाकी तीन साइड से बराबर हमको काटना है न्यूज़पेपर के जैसा। कट हो गया है, यहाँ पे हम स्टिच कर देंगे। इस ब्लाउज़ का बैक पोर्शन की फिटिंग एकदम ठीक है, बस अनइवन एजेस में हटा रही हूँ। और नेक भी ठीक है वैसे, पर मैं थोड़ा डीप नेक करूँगी इसका, बाकी कोई ऑल्ट्रेशन नहीं होगा पीछे। अब ये फ्रंट वाला पोर्शन हम ज्वाइन करेंगे। दोनों पार्ट्स को जोड़ने के लिए नीचे से स्टार्ट करना है। ये साइड के दोनों स्टिच कर दिया मैंने दोनों पीस को। अब मेन फ्रंट वाले पोर्शन को दोनों ज्वाइन करेंगे। इनको ज्वाइन करने के लिए हमेशा नीचे से स्टार्ट करना है, नीचे से बराबर लेते हुए स्टार्ट करना है। कोई भी पार्ट को स्ट्रेच नहीं करना है। और जो एक्स्ट्रा रहेगा कपड़ा वो ऊपर से हम कट करेंगे। इसमें कप भी लगा सकते हैं, पर मैं प्लेन बना रही हूँ। ऊपर जो एक्स्ट्रा पोर्शन बचा था उसको मैंने कट कर दिया है। विदाउट कप भी अच्छी शेप आ गई है। अगर पुराना ब्लाउज़ टाइट होगा तो इस समय में आप मार्जिन भी और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। बैक पार्ट का मैं गला डीप करूँगी, उसके लिए दोनों पार्ट को हाफ में फोल्ड करके सभी एजेस बराबर मिलाते हुए तब मार्क करेंगे। ऊपर से मैं टेन इंच पे मार्क करूँगी और दोनों तरफ से स्ट्रेट लाइन करके हल्का सा राउंड शेप दे देंगे उसको। और बराबर मिलाते हुए ही आपको कट करना है, नहीं तो गला टेढ़ा हो जाएगा पीछे से। ये डीप नेक हो गया पीछे से। फ्रंट नेक इसका ठीक है तो इसलिए उसमें कोई ऑल्ट्रेशन मैं नहीं करूँगी।
इसको आप पाइपिंग भी लगा सकते हैं या ऐसे ही फोल्ड कर सकते हैं आप इसको। मैं इसमें पाइपिंग लगा रही हूँ। पाइपिंग लगाने के लिए वन इंच चौड़ी पट्टी ले ली मैंने, उसको सबको ज्वाइन करके एक लंबी पट्टी बना दे रही हूँ। पाइपिंग बनाने के लिए ये वाला प्रेशर फुट में चेंज कर रही हूँ। इसमें हम डोरी वाली पाइपिंग बनाएंगे, तो डोरी को आपको ऐसे लगाना है, बीच में डर रख के एक साइड छोटा और एक साइड बड़ा रखना है और छोटा वाला साइड को नीचे रख के अब बिल्कुल बगल से, डोरी के जस्ट बगल से स्टिच करेंगे। ये देखिए ऐसे पूरा स्टिच हो गया है, स्लीव्स में भी और नेक में भी। अब इसको फोल्ड करके या तो आप मशीन से स्टिच कर सकते हैं, इसे फोल्ड करके आप मशीन से यहाँ पे स्टिच कर सकते हैं, या तो फिर hemming कर सकते हैं इसमें तुरपाई। मैं इसमें hemming करूँगी। ये देखिए इसे पूरा हो गया है, पूरे नेक में और स्लीव्स में hemming करके एकदम फिनिशिंग से पाइपिंग आ गई है। अब मशीन से भी कर सकते हैं इसके ऊपर से। अब इन इसकी साइड की हम लोग सिलाई करेंगे। उसके लिए इसको उल्टा रख के पीछे वाले पोर्शन में पहले सेंटर मार्क करके, जैसे हमारी कमर का जो भी पोर्शन रहेगा उसका वन फोर्थ लेके सेंटर से वन फोर्थ एक साइड वन फोर्थ एक साइड मार्क करेंगे। वैसे ही फ्रंट के दोनों पोर्शन में भी one fourth of waist mark करेंगे। फिर सेंटर बैक का जो सेंटर पोर्शन में मार्क किए थे उसके बीच में ही बटन पट्टी रखेंगे फ्रंट का, सेंटर में रखते हुए। फिर आर्म होल में हम सेवन इंच पे मार्क करेंगे और सबको बराबर मिलाते हुए हम साइड की स्टिच कर देंगे। यहाँ पर डबल स्टिच कर देंगे हम दोनों तरफ।
ये इस तरह से दोनों साइड से स्टिचिंग हो गई है और एक्स्ट्रा मार्जिन जो भी रहेगा उसको आप कट करके स्ट्रेट कर लेंगे। और इसके साइड्स के जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उसमें जो एक बहुत बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा है तो उसको कट कर लीजिए और बाकी को फोल्ड करके स्टिच कर देंगे। मैंने मार्जिन ज़्यादा रखी है इसमें ब्लाउज़ में, उसको मैं फोल्ड करके स्टिच कर दी हूँ। अब एक पट्टी ली है मैंने तीन इंच की, इसमें नीचे फ्रिल ऐड करने के लिए। इस पट्टी की तीन साइड से एजेस को आप पहले फोल्ड कर देंगे और इस पट्टी की जो लेंथ होती है वो आपकी वेस्ट की कम से कम डबल होनी चाहिए, तभी फ्रिल अच्छी आएगी। इस पर लंबे फ्रिल्स भी अच्छे लगेंगे। इसमें आपको स्लीव्स ऐड करनी तो आप कोई भी नेट का कपड़ा या कोई भी लाइट वेट फैब्रिक, नहीं तो साइड साड़ी के साइड से ही आप एक पट्टी काट के उससे फ्रिल वाली स्लीव्स बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। इस पट्टी की चौड़ाई आप अपने चॉइस से ले सकते हैं, बड़े फ्रिल्स भी बना सकते हैं। और अगर कपड़ा नहीं बचा है आपके पास तो आप कोई लेस लगा सकते हैं मैचिंग की, या साड़ी का जो अंदर वाला पोर्शन होता है पल्ले के अपोजिट साइड वाला जो हम सबसे पहले डालते हैं पहनते हैं, उसमें से भी आप एक स्ट्रेट पट्टी काट सकते हैं। इस पट्टी के तीनों एज को आपको पहले स्टिच कर देना है एक बॉर्डर टाइप का बना के, फिर आप उसको इसमें फ्रिल अटैच करेंगे। फ्रिल अटैच करने के लिए उसको फ्रिल को पट्टी को उल्टा रखेंगे ब्लाउज़ के वेस्ट वाली लाइन में और आपको उसमें चुन्नट देते हुए आपको स्टिच करना है। ये देखिए पूरी चुन्नट हो गई है, फ्रिल अटैच हो गया है। अब इसके ऊपर स्टिच के ऊपर में हम लोग एक लेस लगा देंगे जिससे फ्रिल दब भी जाएगी और अच्छा अच्छा लुक आएगा। इस तरह से आप कोई भी पुराना ब्लाउज़ को आप अपनी चेंज करके ऑल्टर करके आप नया लुक दे सकते हैं, नए ट्रेंड के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। ये देखिए पूरा ब्लाउज़ तैयार हो गया, स्लीवलेस भी हो गया, नए पैटर्न में चेंज हो गया। तो इस तरह से आप भी कोई भी ब्लाउज़ को आप इजीली चेंज कर सकते हैं। अगर आपको ये आइडिया पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माय चैनल।